हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मैं आशीष और फिर से स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel my technical gyan में। तो जैसा कि आपको मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि outsourcing क्या होती है, आज उसको अपन कैसे कर सकते हैं उसके बारे में देखेंगे, कौन-कौन सी वेबसाइट से काम उठाना है और कहां-कहां पर देना है, तो उसके बारे में आज अपन पूरी जानकारी लेंगे। तो वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है पर वीडियो को पूरी देखना आपके लिए नॉलेजेबल होगी और आपको इससे कुछ सीखने से मिलेगा और आप विदाउट स्किल इसमें अर्निंग कर सकते हो। यह हंड्रेड परसेंट प्रूफ है, सारे ही freelancer करते हैं और कोई भी इसमें इस तरह का नहीं है कि फर्जी वाड़ा, बिल्कुल ही जेन्युइन वर्क है, क्योंकि आप एक फ्रीलांसिंग वेबसाइट से काम उठाते हो और किसी दूसरी फ्रीलांसिंग वेबसाइट पे या कोई भी एक ऐसी साइट से जहां पर वो एक प्रोफेशनल साइट हो, वहां पर आप काम देके काम करवाते हो। तो सबसे बेसिक यही है कि ये एकदम ही जेन्युइन है, तो आपको इसमें कुछ सीखने को मिलेगा, तो आप इसको सीख सकते हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाना। तो चलिए आप बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसा कि यहाँ पर हम अपनी कंप्यूटर की स्क्रीन पर आ चुके हैं, आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये मैंने अपनी अपवर्क की प्रोफाइल खोल दी। मैं आपको इसी से outsourcing के बारे में बताऊंगा, आपको थोड़ा सा अच्छे से समझ आएगा और ये वर्क जेन्युइन होता है तो वो आपको ट्रस्ट भी होगा, ठीक है। देखो देखो यहाँ पर जैसे अपन फर्स्ट जॉब तो छोड़ दो, ठीक है, इसको बारे में, और सेकंड को आप देखो जैसे पिक्चर एंड वीडियो एडिटिंग, ठीक है। ये मैंने अभी कुछ सर्च नहीं कर रखा, आप यहाँ पर देख सकते हो सर्च फॉर जॉब में कुछ नहीं कर रखा। तो देखो यहाँ पर इनको वीडियो एडिटिंग के बारे में कुछ करवाना है, पिक्चर और वीडियो एडिटिंग इनको वीकली बेसिस पर एक चाहिए। तो इस तरह से आप यहाँ पर ये देखो सेकंड आ गए फिर से वीडियो एडिटिंग ट्रांसलेशन। तो यहाँ पर वीडियो एडिटिंग का कोर्स इसलिए मैं आपको सिखा रहा था क्योंकि ये इसमें बहुत ही हाई पेइंग जॉब होती है। कल या परसों मैंने कोई एक जॉब देखी थी, उसमें जो हावरली रेट थी वो twenty dollar to forty dollar vary कर रही थी। तो उस हिसाब से आपको उसमें बहुत ही अच्छा बेनिफिट हो सकता है और उससे आप अच्छी अर्निंग कर सकते हो। वो डिपेंड, वो डिपेंड करता है कि आप किस तरह से काम करते हो, ठीक है। तो ये आप हो चुका है, ये तो हो गया वीडियो एडिटिंग के बारे में। अब मैं आपको थोड़ा सा outsourcing के बारे में, जैसे कि मान लो आपने वीडियो एडिटिंग का काम उठाया, आपको नहीं आती वीडियो एडिटिंग, आप क्या करो, आपने जैसे यहाँ से ये जॉब ली, आपने उठाई, तो आपको यहाँ पर प्रपोजल भेजना पड़ेगा, सारी टेक्निक वही लगानी पड़ेगी जिस तरह से आप जॉब लेते हो। आपको वो जॉब एक बार तो लेनी ही है, तो आपको यहाँ पर प्रपोजल भेजना है। प्रपोजल भेजने के बाद आपको किस तरह से आपको वो क्लाइंट आपसे इंटरव्यू वगैरह लेगा, तो आप क्या करें करो हमेशा के लिए, जैसे कि यहाँ पर आपने वीडियो एडिटिंग, चलो मान लो आपने एसईओ से रिलेटेड कोई वर्क लिया, ठीक है, एसईओ एसईओ सर्विस के बारे में सबसे पहले अपन बात करते हैं। तो एसईओ सर्विस से आपने वर्क लिया, एसईओ के बारे में आपने कंप्लीट उसने आपको बताया, ठीक है। तो आपको जैसे ही वो इंटरव्यू सेक्शन में ले और आपको पता है ये जॉब आपको मिल सकती है, तो आप क्या करो उसी टाइम पर आप यहाँ पर जाओ, ठीक है। आप एसईओ क्लर्क वेबसाइट पर आओ, जो केवल एसईओ और वेबसाइट से रिलेटेड काम ही होता है इस पर, और प्रोफेशनल और कम, कम जैसे प्राइस में आपको अच्छे अच्छे क्लाइंट यहाँ पर मिलते हैं, ठीक है। सॉरी, आपको freelancer यहाँ पर मिलते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि बहुत सारे जैसे कि फाइव डॉलर में ये गिग, और इनके देखो हंड्रेड परसेंट इनका रेशियो है, आराम से इनको हंड्रेड परसेंट लाइक वगैरह मिल चुके हैं। और ये इतनी जॉब यहाँ पर ये दस हज़ार आठ सौ इकहत्तर जॉब ये कंप्लीट कर चुके हैं। तो इस तरह से आप समझ सकते हो कि यहाँ पर एसईओ का वर्क किस तरह से होता है, ठीक है। तो डी ए पी ए यानी पेज अथॉरिटी, डोमेन अथॉरिटी, उस तरह से बहुत सारी होते हैं। तो आपको जैसे कि किसी मान लो कि आपको ये इस टाइप का वर्क है, ठीक है, आपने वहाँ से और ये प्राइस पे मांग रहे हैं आपसे फाइव डॉलर, ठीक है। आप यहाँ पर क्लिक करो, कैसे बात करनी है वो सारा आपको बता दो, ठीक है। तो आपने अपवर्क से लिया तो आप इनको इस तरह से टैकल करना, जैसे आपको अपवर्क से आया, आपने प्रपोजल भेजा तो आप इधर भी डायरेक्ट आके इधर कॉन्टैक्ट वगैरह, जैसे ये कॉन्टैक्ट, जैसे आप क्लिक करोगे जॉब पे तो ये कॉन्टैक्ट का ऑप्शन आता है, कॉन्टैक्ट पर क्लिक करो, ठीक है। और यहाँ पर आप सब्जेक्ट वगैरह जिस जॉब पे आपने प्रपोजल डाला है तो वह आप सब्जेक्ट करके एक बार इनसे मैसेज में अपने जॉब को जो भी एक बातचीत कर लिया करो। तो उससे क्या होता है कि आप जैसे कि क्लाइंट आपसे बोलता है कि आप ये कैसे करोगे, तो आप इनसे पूछ के बता सकते हो कि भाई आप कैसे करोगे। इनको ये नहीं पता पड़ेगा कि आप तो एज ए क्लाइंट ही रहोगे इनके लिए, और सामने आपका वो क्लाइंट होगा तो वो जैसे ही आपसे कुछ पूछेगा तो आप उसी तरह से इनसे वो क्वेश्चन पूछ लेना, तो ये आपको बताएंगे, सेम टू सेम आप उधर कॉपी पेस्ट करना। इसी तरह से होता है outsourcing का वर्क। आप सेम टाइम पे हो सकता है, ऐसा कोई दिक्कत की बात नहीं, आप एक से नहीं, आप चार से पाँच, चार पांच लोगों से बात करा करिए, क्योंकि बहुत सारे कुछ ऑनलाइन होते हैं, कुछ ऑनलाइन नहीं होते। तो जो ऑनलाइन हो आप उनसे बात कर लीजिए और इस तरह से आप इनको आंसर कर सकते हैं। फिर वो आपको इधर से जैसे ही जॉब आपको प्रोवाइड करते हैं तो आप उसको कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया एसईओ से रिलेटेड, यानी कि वेबसाइट के बारे में कुछ भी हो, बैकलिंक्स क्रिएट करने हो, पेज अथॉरिटी बढ़ानी हो, डोमेन अथॉरिटी बढ़ानी हो, उसके बारे में वो सारी बैकलिंक से बढ़ती है। उसके बाद आपको एसईओ ऑडिट, इसके ऊपर मैं एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगा कि इसमें आधे से ज़्यादा काम आप खुद ही करके अर्निंग कर सकते हो। एक सिंपल सा टूल है, एक फाइल ऑटोमेटिक डाउनलोड करके देता है, तो वो सारा आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। कमेंट करके ज़रूर बताना कि वो वीडियो आपको चाहिए या नहीं, और रिप्लाई ज़रूर कर दिया करो, कमेंट ज़रूर कर दिया करो, ठीक है। तो चलो अब ये अपन ये हो गई एक तो सर्विस ये तो एसईओ से रिलेटेड और वेबसाइट से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो एसईओ क्लर्क हमेशा आपके लिए काम आएगी, ठीक है। अब आते हैं अपन फाइवर पर। जैसे कि आपको ट्रांसलेशन का आपने लिया तो यहाँ से उठाओ, इस पर फाइवर पे भी कर सकते हो, freelancer पे कर सकते हो और गुरु पे कर सकते हो। देखो गुरु पे लोग थोड़े कम एक्टिव होते हैं, पर freelancer और फाइवर इन पे ज़्यादा लोग एक्टिव मिलते हैं, तो आप यहाँ से काम किसी को दे सकते हो, ठीक है। आप चाहो तो इनको बाहर भी बुला सकते हो। और आप जैसे ही, जैसे मान लो आपने ट्रांसलेशन का वर्क करवाया है किसी से, तो ऐसा करो कि आप उससे कॉन्टैक्ट नंबर या उसका ईमेल वगैरह हमेशा रख लो यार, करो। तो रख करने से क्या होता है कि आप उनको कभी भी मैसेज वगैरह कर सकते हो इन द फ्यूचर, अगर आपको सेम ट्रांसलेशन वर्क आता है तो। तो उससे क्या होता है, आपकी अपवर्क की प्रोफाइल भी बिल्ड होती है और आपकी कमीशन के थ्रू अर्निंग भी होती है। उस तरह से आपको भी वापस जॉब मिलना शुरू होती है। जो आप काम आपको आता है वो आप कर सकते हो और बाकी दूसरों से करवा के आप outsourcing से भी अर्निंग कर सकते हो। तो इस तरह से क्या है, आप बहुत सारे काम एक साथ ले सकते हो। यानी कि जैसे अगर एक सिंगल freelancer वर्क करता है, ऐसे मैं कभी-कभी जैसे सिंगल freelancer वर्क करता हूँ, जैसे ट्रांसक्रिप्शन का आता है तो मैं कभी-कभी अकेला ही करता हूँ। तो उस समय क्या होता है कि मैं सेकंड जो भी नई जॉब आती है मैं उसको नहीं ले पाता, क्योंकि उस वर्क में आ, फिर वापस टाइम लिमिटेशन का वो सब प्रॉब्लम हो जाता है। इसलिए तो कभी-कभी क्या है कि फिर वो कभी वर्क लेके और मैं किसी और से करवा दे, तो इस तरह से ये प्रोसेस चलती है। outsourcing इसीलिए ज़रूरी है कि आपकी प्रोफाइल की अथॉरिटी भी बनी रहे, आपकी प्रोफाइल बूस्ट भी होती जाएगी साथ साथ, और आपका वर्क भी, और साथ ही साथ आपको कमीशन, क्योंकि आपको करना कुछ नहीं होता है उसमें। और जैसे कि आपको कोई वर्क आता है फिर भी आप नहीं करना चाहते, किसी और से करवाना चाहते क्योंकि आपके पास टाइम नहीं, तो भी आप कर सकते हो, क्योंकि उसके सारे क्वेश्चन का आंसर आप कर ही सकते हो, तो आपको उससे पहले बात करने की ज़रूरत नहीं। पर जैसे ही आपको वर्क मिले आप किसी और को ढूंढ कर उसको वर्क दे सकते हो, ठीक है। फाइवर पर किसी किसी को भेजना हो तो मैं बता देता हूँ, स्विच टू बाइंग करता हूँ मैं, तरीका बता देता हूँ, आपको समझ में आ जाएगा। OLX से कभी हायर मत करना, ठीक है। स्विच टू बाइंग हो, सॉरी ये तो स्विच टू, यहाँ पर मैं स्विच टू बाइंग करता हूँ एक बार, ठीक है। और जैसे कि मान लो यहाँ पर मैं कोई भी एक गिग सेलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे कि ये फर्स्ट में कुछ दिख रही है वेडिंग वीडियो एडिटिंग, ठीक है। तो इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ, आपको थोड़ा सा आइडिया दे देता हूँ कि आपको कैसे कुछ करना है, ठीक है। तो ये हो गया, आप यहाँ से इनको डायरेक्ट इंटरव्यू वगैरह में ले सकते हो, ठीक है। जैसे कि इनको यहाँ पर कॉन्टैक्ट मी पर क्लिक कर सकते हो। और भी मैं आपको कुछ ट्रिक बताता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आप डायरेक्ट ऑर्डर कभी मत प्लेस करना, आप पहले ही उनको मैसेज वगैरह करना हमेशा, क्योंकि क्या होता है कि कभी वो डायरेक्ट आप ऑर्डर प्लेस करते हो, वो बाहर आए या नहीं आए, आप चाहो तो यहाँ पर भी दे सकते हो। उसके लिए एक और आप चीज़ कर सकते हो, आप यहाँ पर पोस्ट रिक्वेस्ट कर सकते हो। मान लो आपको अपने अकॉर्डिंग एक यहाँ पर नहीं मिल रही है या आपको प्रॉब्लम आ रही है, तो आप यहाँ पर पोस्ट रिक्वेस्ट कर दो, तो आपको सामने से ऑफर और सेंड करेंगे वो, तो आप उस हिसाब से उनसे बहुत सारे आएंगे तो उनसे बात कर सकते हो, जैसे कि आप अपवर्क में करते हो।
सेम वो तो है, जैसे जो डिस्क्रिप्शन आपने लिखा यहाँ पर, फाइल हो तो कुछ अटैच कर दो। देखो मैक्सिमम वन जी बी तक अटैच कर सकते हो, तो फाइल की कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। नहीं तो आप एक लिंक अटैच कर दो गूगल ड्राइव का, अगर आपकी फाइल दो जी बी से एक जी बी से भी ज़्यादा बड़ी हो रही है तो ये सारा ट्रिक्स है, ठीक है। यहाँ पर कैटेगरी सेलेक्ट कर दो, उसकी सब कैटेगरी होती है, ठीक है, तो वो सारा इजी होता है। फिर आपको वर्क कितने दिन में चाहिए उसके बारे में seven day, twenty four hour, three day, और आप यहाँ पर अदर्स में कस्टम भी सेलेक्ट कर सकते हो। देन आपका बजट सेलेक्ट कर सकते हो, सबमिट रिक्वेस्ट करोगे तो आपकी वो रिक्वेस्ट सबके पास, मतलब जो आपकी रिक्वेस्ट पोस्ट हो जाएगी। फिर जो भी उसको रिक्वेस्ट को देखेगा उस निश से रिलेटेड को ही दिखेगी वो रिक्वेस्ट। जैसे ट्रांसलेशन का है तो जिन्होंने ट्रांसलेशन की गिग्स बना रखी है उन्हीं को वो रिक्वेस्ट दिखेगी, तो वही आपको मैसेज करेंगे। तो आपको जो कम प्राइस में और बेस्ट लगे उसको आप सेलेक्ट करके ये वर्क दे सकते हो। तो इस तरह से आपको ये अर्निंग करनी है। और outsourcing से रिलेटेड अगर आपको और भी अभी भी कोई डाउट हो तो आप मुझे comment कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।